नमस्कार साथियों, आप सबका स्वागत है पुनः Mohan Rajwade option trader YouTube channel और आज के वीडियो में। फ्रेंड्स चलिए देखते हैं कल मॉर्निंग में ट्रेड कैसे करेंगे, क्या ट्रेड प्लान होना चाहिए हमारा। और आज फाइनेंस Nifty का एक्सपायरी था। एक बात अच्छा हुआ दोस्तों कि अभी तक का जो ट्रेंड था लगभग पाँच छः एक्सपायरी हो गया था। फाइनेंस Nifty एक्सपायरी डे में थोड़ा नेगेटिव क्लोजिंग करता था, लेकिन आज थोड़ा पॉजिटिव क्लोजिंग दिया है। मतलब जो अभी तक का ट्रेंड था वो ट्रेंड अब बदल गया है। तो मुझे लगता है कि नेक्स्ट एक्सपायरी से हमें फाइनेंस Nifty में एक अच्छा ट्रेड मिलेगा। ओके, तो आज करेंगे बाद में। अभी चलिए बात करते हैं Nifty Bank Nifty में। देखिए कल मैंने एक लॉजिक आपको शेयर किया था, फिर मैं आप लोगों को वही लॉजिक शेयर करूंगा कि देखिए बाजार में ना जिस तरीके से ब्रेकआउट आया है, थोड़ा हमें नीचे की तरफ ट्रेड मिलना चाहिए। अगर इसी वे में बाजार ऊपर चले जाएगा तो शायद ट्रेड हमें नहीं मिलेगा, ठीक है। थोड़ा नीचे चाहिए ही चाहिए, अदरवाइज इस ब्रेकआउट में ट्रेड लेंगे ना तो फंस जाएंगे, राइट। मतलब इस ब्रेकआउट में ट्रेड लेंगे हम लोग तो शायद हम इसमें फंस सकते हैं। तो मैं प्रीफर करूंगा कि थोड़ा नीचे मुझे मिले ट्रेड, ठीक है। मैं प्रीफर करूंगा कि मुझे ट्रेड यहाँ पर मिले, माफ़ कीजिएगा, मैं प्रीफर करूंगा कि ट्रेड मुझे इधर मिले, इधर। तो लोअर लेवल में ना हमें ट्रेड चाहिए बाई करने के लिए। मार्केट का ट्रेंड बुलिश है, ठीक है। या तो हमें और नीचे मिलना चाहिए था, मतलब मार्केट हमें और नीचे ट्रेड देना चाहिए था, या तो ट्रेड ये इधर दे दे, राइट। मतलब हमारे लिए दो भाव में ट्रेड करने का अपॉर्चुनिटी है। तो या तो कल प्राइस हमें यहाँ पर मिलता है तो ट्रेड करना चाहिए, या फिर प्राइस यहाँ मिलता है तो ट्रेड करना चाहिए। इधर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में देखेंगे तो टू हंड्रेड ई एम ए धीरे धीरे ऊपर जा रहा है, ठीक है। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में देखेंगे तो टू हंड्रेड ई एम ए इधर कहीं होगा, राइट, यहाँ पर। तो पाँच मिनट का टू हंड्रेड ई एम ए भी सपोर्ट का काम करेगा, ये पॉइंट है ये भी सपोर्ट का काम करेगा। तो ओवरऑल जो ये रेंज है ना, ये पूरा रेंज सपोर्ट का है। इसलिए हमें ट्रेड करना है बॉटम से, जब बाजार ऊपर से नीचे आए तो हमें लोअर लेवल से हायर साइड का ट्रेड प्लान करना चाहिए, ठीक है। मतलब कुल मिला के व्यू बुलिश होना चाहिए अभी। नो डाउट कि market almost all time high के आसपास है, बट अभी ऑल टाइम हाई टेस्ट किया नहीं है Nifty. तो जब तक अभी Nifty all time high test करेगा नहीं, हमें अभी इसमें कोई शॉर्ट के बारे में सोचना नहीं चाहिए, ठीक है। तो चलिए, तो कल के लिए दोस्तों Bank Nifty में लेवल आप नोट कर लीजिए, राइट। और हमें चाहिए इस पॉइंट में, इस पॉइंट को आप नोट कर लीजिए, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है मेरे लेवल से। तो कल हमें या तो मार्केट देखिए ये भाव में कैसे ट्रेड करेंगे, देखिए इस भाव पे आएगा मार्केट कब, जब थोड़ा एक गैप डाउन ओपन हो तब, लगभग डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट गैप डाउन ओपन होगा तब मार्केट यहाँ तक आएगा, ठीक है। तो अगर गैप डाउन ओपन हुआ तो प्रीफर करेंगे forty four thousand one hundred, 44,050 जो कल मैं लेवल बताया था। लेकिन इसके लिए बाजार को पहले गैप डाउन ओपन होना पड़ेगा, ठीक है, लगभग डेढ़ सौ दो सौ point, one fifty two hundred point gap down open होना पड़ेगा, तब बाजार यहाँ पर आएगा, फिर हमें यहाँ से रिवर्सल का ट्रेड मिलेगा। ये हुआ नंबर वन लॉजिक। जब यहाँ से ट्रेड करेंगे हम लोग तो 44,100 या 44,050 आएगा, उस समय हम ट्रेड बनाएंगे I T M put short या फ्यूचर भी प्लस कर सकते हैं कोई ए टी एम बाई करके, और I T M put short करते हैं तो फिर आप ए टी एम का आ, कोई पुट बाई कर लें जिसमें रिस्क रिवार्ड आपका one is to three, one is to four का बनना चाहिए, ठीक है, तब आप ट्रेड बनाएंगे। अब दूसरा लॉजिक कि फ्रेंड्स अगर बाजार फ्लैट ओपन होता है तो बाजार इससे नीचे नहीं जाएगा, ठीक है, ऐसा मैं मान रहा हूँ कि 44,200 के आसपास हमें ट्रेड मिल जाएगा। तो अगर फ्लैट फ्लैट खुल के बाजार थोड़ा नीचे आता है तो इस रेंज में जब भी इंट्राडे में नीचे आए 44,200 तो हम लोग यहाँ से बाई करना प्रीफर करेंगे और इस पोजीशन को कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। सेम लॉजिक रहेगा हमारा, ठीक है। लॉजिक क्या रहेगा कि I T M short करें और ए टी एम का बाई करें, स्प्रेड ट्रेड बनाएंगे, ठीक है। I T M put short करके ए टी एम का बाई करेंगे। टारगेट हमारा अपर साइड में इस एक्सपायरी के लिए 44,500 ऊपर का होना चाहिए, ठीक है। 44,500 के ऊपर का एक्सपायरी होना चाहिए। मुझे लगता है कि 44,600, 700 की तरफ एक्सपायरी क्लोजिंग हमें Bank Nifty दे सकता है, ठीक है। तो हमें एक अच्छा प्रॉफिट मिल जाएगा, लेकिन जब यहाँ ट्रेड लेंगे तब अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। हो सकता है दोस्तों कि बाजार फ्लैट खुले और कंटिन्यू में ऊपर चले जाए। सपोज करो कि बाजार कहाँ पर खुला, ये जो रेंज बना है यहाँ से ऊपर चले जाता है, तो ट्रेड लेना बहुत डिफिकल्ट होगा, मैं इसमें प्रीफर नहीं करूँगा। नो डाउट कि अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तो जाने देंगे, या फिर बाजार एक दिन और कंसोलिडेट करे फिर ऊपर जाए, या कल तीन बजे आसपास इसी रेंज में क्लोजिंग करता है तो फिर इसमें एक बुलिश पोजीशन बना सकते हैं एक्सपायरी डे में, क्योंकि शॉर्ट कवरिंग आ जाएगा। 44,500 में शॉर्ट कवरिंग आएगा तो एक अच्छा ट्रेड मिलेगा। जब मान लीजिए कि बाजार नीचे नहीं आता, इसी रेंज में क्लोजिंग करके जाएगा, तब हम लोग पोजीशन बनाएंगे, ठीक है, और वो कैरी फॉरवर्ड पोजीशन बनाएंगे। मैं इवनिंग में आप लोगों को शेयर करूंगा, हालांकि मैं ट्रेवलिंग में हूं, लेकिन फिर भी मैं ट्राई करूंगा आप लोगों को यहाँ पर ट्रेड देने के लिए, जो ट्रेड मैं बनाऊंगा, राइट। तो दोस्तों ये हुआ आप लोगों के लिए Bank Nifty का व्यू और मेरा लॉजिक। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों Nifty में। सिंपल जो लॉजिक मैंने अभी शेयर किया आप लोगों के लिए Bank Nifty में, वही लॉजिक मैं आपको शेयर करूंगा Nifty में। लेकिन Nifty का ट्रेड ना थोड़ा ज़्यादा अच्छा दिख रहा है इस, इस तरीके से, ठीक है, ये ज़्यादा कंसोलिडेट कर रहा है। मुझे लगता है Nifty निकल जाएगा तो एक ट्राई हम लोग इसमें कर सकते हैं मॉर्निंग में, लेकिन Bank Nifty थोड़ा मुश्किल होगा। तो दो लॉजिक है, जैसे अभी मैंने आप लोगों को बताया Bank Nifty में, ठीक है, तो इसी तरीके से Nifty में तो इसका टू हंड्रेड में पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में इधर है, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में इधर कहीं होगा इस हाई के आसपास, ठीक है। तो कल अगर हमें Nifty फ्लैट खुल के नीचे आता है, इस लो को ब्रेक करता है, तो हमें यहाँ से एक रिवर्सल का ट्रेड मिलेगा। मतलब हमें ट्राई करना चाहिए। एग्जैक्ट पॉइंट आपको शेयर करूंगा मैं, वन मिनट।
चलिए पाँच मिनट के चार्ट में ही कन्वर्ट कर देता हूँ ये, ठीक है। तो कल हमें ट्रेड मिलना चाहिए Nifty में इस भाव में, ठीक है, मतलब 18,560। लेकिन इसके लिए बाजार को ना फ्लैट ओपन होना पड़ेगा। क्या होना पड़ेगा? बाजार पहले फ्लैट ओपन हो तो आपको इस भाव में ट्रेड मिलेगा। लेवल नोट कर लीजिए, इस भाव से ऐसे हम लोग ट्रेड करेंगे। फ्लैट खुल के नीचे आएगा, आने देंगे, हम ट्रेड करेंगे यहाँ पर, ठीक है। और इस ट्रेड को पहले आप नेकेड भी I T M put short कर सकते हैं, फ्यूचर प्लस कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट फिर से ऊपर जाना चाहिए। तो इसमें क्या करें, 20 से 25 रुपये कैसेल डाल दें, ठीक है। आपका ट्रेड होना चाहिए 18,550 के रेंज में, ओके। 20-25 पॉइंट का एसएल रहेगा, चाहे फ्यूचर में ट्रेड करो या फिर आप ऑप्शन में ट्रेड करो, आईटीएम ऑप्शन। आईटीएम ऑप्शन क्या प्रीफर करना चाहिए, 18,800 की तरफ का प्रीफर करना चाहिए, या फिर 19,000 भी प्रीफर करें तो कोई हर्ज की बात नहीं है, स्टॉप लॉस सेम लगेगा आपका, ओके। तो एक लॉजिक ये होगा। लेकिन मान लीजिए कि गैप डाउन ओपन होता है इधर, तो फिर बाजार नीचे आ जाएगा, तो हमें ट्रेड मिलेगा यहाँ पर, जो मैं अभी 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आप लोगों को शेयर कर रहा था, ठीक है। चलिए मैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम में चार्ट चेंज करता हूँ, ये है। तो 15 मिनट में क्या होगा, 18,400। तो अगर गैप डाउन ओपन होके बाजार नीचे आएगा तो हम लोग यहाँ से ट्रेड बनाएंगे, ठीक है। और ये ट्रेड अगर मान लीजिए यहाँ से ट्रेड आएगा ना, तो इसमें मुझे लगता है कॉन्फिडेंस मेरा ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो फिर मैं इसमें थोड़ा बड़े क्वांटिटी के साथ ट्रेड बनाऊंगा एक्सपायरी डे के लिए। फिर मैं उम्मीद करूँगा कि बाजार में एक रैली अपर साइड में मिलना चाहिए, कम से कम 18,700, 800 की तरफ का इसमें एक रैली हमें देखने को मिल सकता है। लोअर लेवल से बहुत बढ़िया इसमें अप ट्रेंड का ट्रेड हमें देखने को मिल सकता है, लेकिन अगर बाजार नीचे आता है तो नीचे आना चाहिए ऐसा लगता है मुझे, ठीक है। लेकिन जिस तरीके से आज कंसोलिडेट करके ऊपर ब्रेकआउट किया है, थोड़ा मुश्किल लगता है। अब जैसे मैं बात करता हूँ दोस्तों की Bank Nifty में सेम इसी टाइप का इसमें भी अगर ट्रेड हो साइडवेज में ट्रेड करके ब्रेकआउट दे देगा तो ये six hundred eighteen thousand eighteen thousand six hundred fifty के ऊपर ब्रेकआउट दे सकता है। तो फिर अपर साइड में सौ पॉइंट के आसपास का टारगेट हमें मिलेगा, ठीक है। इसको मैं थोड़ा अवॉइड करना चाहूँगा, और अगर करना भी है तो आप छोटे क्वांटिटी के साथ ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन अगर इसी रेंज से ऊपर निकल जाएगा तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। स्टॉप लॉस आपका बड़ा होगा, टारगेट आपका छोटा होगा। तो इसमें अगर ट्रेड करें भी तो क्वांटिटी कम करें, ठीक है। तो इसलिए अगर साइडवेज के साथ ब्रेकआउट देता है तो कम क्वांटिटी के साथ इसमें अपर साइड का ट्रेड बना के जाएंगे, ठीक है, क्योंकि मार्केट बुलिश ही है तो थोड़ा अभी बुलिश ही सोचना चाहिए अपने को, राइट। चलिए अब स्टॉक शेयर करता हूं दोस्तों। जैसे कल मैं आप लोगों को बताया था दो स्टॉक, ठीक है। अगेन आज आप लोगों को शेयर करूंगा बजाज फिनसर्व, ठीक है, बजाज फिनसर्व, भारती एयरटेल, और आजा कहाँ गया बजाज फिनसर्व, ये है बजाज फिनसर्व। देखिए मैं क्या कल बताया था आप लोगों को कि ये अगर नीचे मिले, ठीक है, तो हम ट्रेड लेंगे। देखिए परफेक्ट भाव से रिवर्स किया है, आप लोग लिए होंगे, मैंने इसमें फ्यूचर प्लस किया है, मॉर्निंग में मैंने प्लस कर दिया था क्योंकि मेरे भाव में आया था, ठीक है। मैंने मॉर्निंग में इसे फ्यूचर बाई किया है और प्रीवियस डे के हाई के आसपास जाके क्लोजिंग दिया है। ये नहीं रुकेगा, ये ऊपर चले जाएगा, ठीक है। तो अगर कल आपको इस भाव के आसपास मिलता है, मतलब फोर्टीन हंड्रेड सिक्सटी, फोर्टीन हंड्रेड सिक्सटी के आसपास मिलता है इंट्राडे में, तो ट्रेड ले सकते हैं। इसका मैं एक पोजिशनल ट्रेड दिया हूँ, लगभग जो मैंने रेंज फॉरवर्ड ट्रेड दिया है इसमें छः से साढ़े छः हज़ार के आसपास का प्रॉफिट आ रहा होगा एक लॉट में, तो हैंडसम प्रॉफिट मिल रहा है। उस पोजीशन को कैरी करेंगे और भी प्रॉफिट उसमें प्लस हो सकता है, थर्टी फोर थाउजेंड तक का प्रॉफिट आ सकता है, बने रहिएगा, ठीक है। ब्रेकआउट में ट्रेड नहीं लेंगे, अगर हमें यहाँ पर मिलेगा तो ट्रेड लेंगे। कल आप इसे प्रीफर कर सकते हैं इंट्राडे में ट्रेड लेने के लिए बजाज फिनसर्व को। देखिए जो स्टॉक एक बार ब्रेकआउट में आ जाते हैं ना, उसे लगातार कुछ दिनों तक वॉच लिस्ट में रखिए, वो एक ट्रेड दे ही देगा। मैंने पेज इंडस्ट्री का ट्रेड दिया था, आज देखिए फिर से एक परसेंट के आसपास का मूवमेंट आया है और हमने जहां से लिया है लगभग दो हज़ार पॉइंट से ज़्यादा का मूवमेंट ये दे चुका है। इस भाव से लिए हैं और ये कहाँ तक जा चुका है, अभी जाना है इसको इधर, ठीक है। तो हमारा स्विंग का टारगेट तो इसी पूरा हो जाएगा ऐसा मुझे लगता है। चलिए एक स्टॉक और मैं शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, इप्का लैब। कल भी मैंने इसके बारे में बात किया था, कहाँ गया इप्का लैब, हाँ लगता है हट गया है। चलिए इप्का लैब कल इसे फिर से प्रीफर करिए। मॉर्निंग में आज मैं ट्रेड लिया था इप्का लैब में, लेकिन ब्रेकआउट नहीं मिला इसमें, तो मैं लगभग एक हज़ार रुपये आसपास लॉस में कट कर दिया। ट्रेवलिंग करते करते ही मैंने ट्रेड डाल दिया था, ठीक है। तो कुछ चीज़ें तो ऐसा रहता है ना कि लेवल में आता है तो फिर चार्ट वार्ट देखने की मुझे ज़रूरत पड़ता नहीं है, मैं इसे ट्रेड डाल देता हूँ, ठीक है। तो कल अगेन आप इसे वॉच करिए, ये कल या परसों ज़्यादा ज़्यादा ये कल भर और इस रेंज में रुक सकता है, बट निकलना चाहिए इसे एक दो दिन में बहुत बढ़िया अपर साइड में, कम से कम एक से दो परसेंट का मूवमेंट आपको दे देगा ईजिली, ठीक है। तो हम लोग ट्रेड करेंगे इसे अगेन। आज इसमें शायद मॉर्निंग में ट्रेड लिए रहोगे, ऐसे लग गया होगा मेरा भी, मतलब एसएल का मतलब ये है कि इसमें मतलब प्रॉफिट नहीं मिला, थोड़ा बहुत लॉस में कट हुआ, इस स्टॉप लॉस तो लगा नहीं। तो कल आप वॉच करिएगा दोस्तों, इस रेंज का एसएल डालेंगे, स्टॉप लॉस थोड़ा बड़ा बनेगा, ठीक है, मतलब 82 83 के आसपास का स्टॉप लॉस बनेगा। इसके ऊपर ब्रेकआउट करे तो बाई करेंगे, ठीक है, मतलब सिक्स हंड्रेड नाइन्टी, नाइन्टी वन के ऊपर पाँच मिनट का कैंडल एक बार क्लोज कर जाए, फिर आप इसमें ट्रेड करेंगे, ठीक है। मैक्सिमम छः सात रुपये का एसएल रखना पड़ेगा। पहला टारगेट हमारा सेवन हंड्रेड का होगा, इसके बाद सेवन हंड्रेड टेन का इंटरडे में टारगेट आपको दे सकता है। अगर कल ब्रेकआउट नहीं आया तो आप एक दिन के बाद इसे वॉच लिस्ट में जरूर रखिएगा, मुझे लगता है इसमें मूवमेंट मिलेगा। एक ही बात है, अ, शायद रिजल्ट उजल्ट है, शायद कल भी था या आज भी था, इम्पैक्ट तो कुछ देखने को नहीं मिला।
अगर गैप अप ओपन हो गया 2-3% ऊपर या 2-3% नीचे, तो फिर ट्रेड अवॉइड करेंगे, छोड़ देंगे, ठीक है। चलिए एक शेयर और शेयर करता हूँ जिसके बारे में लगातार आप लोगों को मैं बात करता हूँ अपने चैनल पे, ठीक है, वो है भारती एयरटेल। कल आपको ये ब्रेकआउट फिर से देने वाला है, ऐसा मुझे लगता है, भारती एयरटेल। तो भारती एयरटेल को वॉच करिए। मैं आज इवनिंग में जाते जाते एक क्वांटिटी परचेस किया हूँ, ठीक है, लेकिन उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, फिर भी मैंने एक परचेस कर लिया है क्योंकि बहुत दिन से इसे मैं वॉच लिस्ट में लगा के रखा हूँ। ब्रेकआउट के बाद ये मोमेंट दिया नहीं है, ठीक है, तीन दिन से यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है, अब ये निकल जाएगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि अब ये रुकेगा नहीं, ये निकल जाएगा और निकलेगा तो बहुत अच्छा मोमेंट देगा, ठीक है। जैसे यहाँ से निकला है, कम से कम इसका टारगेट मैंने आप लोगों को बताया था कि इसका टारगेट ना, पहले तो एक टारगेट है डन कर दिया, ठीक है, 825 का। अब मेरे लिए जो टारगेट है इसका, मेरे लिए टारगेट इधर है, तो मैं इधर के टारगेट के लिए इसे प्ले करना चाहता हूँ। कल आप इसमें इंट्राडे में ट्रेड कर सकते हैं दोस्तों, अगर ये आपको अच्छे भाव में मिल जाता है तो एक बाई का ट्राई कर सकते हैं अपन, ठीक है। चलिए 15 मिनट के चार्ट में लेके चलता हूँ, आजा 15 मिनट के चार्ट ये, ठीक है। कल आपको ना इसी भाव में एंट्री लेना है 812 के आसपास, ठीक है। और मुझे लगता है 812 में मिल जाएगा, 812 के आसपास इसमें बाई कर सकते हैं। 3-4 रुपये कैसल रखेंगे। इंट्राडे का टारगेट 830 के आसपास का होना चाहिए। बहुत अच्छा ट्रेड मिल सकता है, नज़र रखिएगा। 3-4 रुपये के स्टॉप लॉस से आपको एक अच्छा ट्रेड मिल जाएगा। और अगर इधर क्लोजिंग देता है तो पोजीशन को कैरी फॉरवर्ड करिए, क्योंकि 850-60 जाने वाला है। ओके, तो दोस्तों ये हुआ Nifty Bank Nifty के साथ साथ स्टॉक के ऊपर मेरा व्यू, राइट। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।